फटाक 30 सेकंड में खबरें। डाउनलोड कीजिए तक ऐप।
नमस्कार, आप देख रहे हैं बिज तक, मैं हूँ रजत देवगन। एक और बेहतर दिन इंडियन मार्केट्स के लिए 18,000 के लेवल के ऊपर की क्लोजिंग लगातार दो ट्रेडिंग सेशंस में। आज के सत्र में एक दायरे में कामकाज हो रहा था, लग रहा था बाजार कहीं ना कहीं थक रहा है, वॉल्यूम्स की कमी है, लेकिन फिर भी सरेंडर नहीं किया और बावन अंकों की मजबूती के साथ Nifty की क्लोजिंग हुई है अठारह के स्तर पे। आज के दिन का हाई है अठारह Nifty बैंक चौरानवे अंक मजबूत होता हुआ नजर आया और Sensex में दो सौ इक्कीस अंकों के गेंस मिले, लेकिन एडवांस डिक्लाइंस बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी थे Nifty पे। जो तेज चला उसमें था एचसीएल टेक्नोलॉजीज, लगभग साढ़े चार परसेंट की छलांग लगा गया Nifty पे और चौदह जनवरी को आने हैं नतीजे। इसके अलावा अदानी पोर्ट्स में निचले स्तरों से जो खरीदारी बढ़ी, साढ़े तीन परसेंट उछल गया ये stock. H D F C, Tech Mahindra, O N G C ने आज Nifty को सहारा दिया है, लेकिन जो गिरावट थी उसमें थे metals, J S W steel, Tata steel, यहाँ पर तीन परसेंट से साढ़े तीन परसेंट का डेंट पड़ा। B P C L, Hindalco और कोल इंडिया पे भी लगभग एक से डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट आज के सत्र में देखने को मिली। जेफरीज की एक रिपोर्ट आ गई मेटल सेक्टर पे, स्पेशली स्टील सेगमेंट पे। उन्होंने जो रिपोर्ट पेश की उसके बाद स्टील स्टॉक्स का हाल बुरा हुआ। आज के सत्र में बहुत पिटाई हुई है जेएसडब्ल्यू स्टील और टाटा स्टील की, क्योंकि दोनों ही स्टॉक्स को जेफरीज ने डाउनग्रेड कर दिया। रिपोर्ट में क्या लिखा है आप ये समझिए। एक तो जेएसडब्ल्यू स्टील और टाटा स्टील को डाउनग्रेड किया गया है। जेफरीज मानता है कि स्टील सेक्टर के अच्छे दिन जो है वो दो हज़ार इक्कीस में ही पूरे हो गए हैं। चीन की इकोनॉमी में जो स्लो डाउन है वो मेजर रीजन गिनवाया गया है। और आपको याद होगा जब लॉकडाउन खोला था तो प्राइसेस बढ़े थे, अच्छे मार्जिन एंजॉय कर रही थी ये कंपनियां, लेकिन जेफरीज मानता है कि एफ वाई ट्वेंटी टू की पहली छमाही में ही कंपनियों के मार्जिन पीक आउट हो चुके हैं और एफ वाई ट्वेंटी थ्री तक मार्जिन तेजी से घटेंगे। टाटा स्टील और जेएसडब्ल्यू स्टील का F Y twenty three earnings estimate यानी कि ईपीएस अनुमान अठारह से छब्बीस परसेंट घटाया गया है। जेफरीज पे जो टाटा स्टील अब रेटिंग दे रहा है वो बाय से घटाकर होल्ड की और शेयर का लक्ष्य लगभग साढ़े बाईस परसेंट घटाकर एक हज़ार दो सौ चालीस। जेएसडब्ल्यू स्टील का तो हाल और बुरा। जेफरीज मानता है कि रेटिंग बाय से घटाकर उन्होंने अंडर परफॉर्म की है और शेयर का लक्ष्य पच्चीस परसेंट घटाकर सीधा कर दिया छह सौ। हालांकि हिंडाल्को पे रिपोर्ट इतनी खराब नहीं थी, हिंडाल्को पे बाय रेटिंग बरकरार रखी गई है, छह सौ साठ का टारगेट दिया गया है। लेकिन जेएसडब्ल्यू स्टील, टाटा स्टील के ऊपर जो कमेंट्री आई थी जेफरीज की, उसने आज पूरे ही मेटल सेक्टर पे दबाव बना गया। जेएसपीएल लगभग पाँच परसेंट टूटा, स्टील अथॉरिटी में लगभग पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिली, नालको साढ़े तीन परसेंट कमजोर हुआ, जेएसडब्ल्यू स्टील और टाटा स्टील तो टूट ही रहे थे। एनर्जी सेक्टर पे आज दाव लगा, स्पेशली अदानी ग्रुप के स्टॉक्स पे। अदानी ग्रीन दस परसेंट चढ़ा, अदानी ट्रांसमिशन में तीन परसेंट की तेजी देखने को मिली। ओएनजीसी, रिलायंस इंडस्ट्रीज कुछ अन्य स्टॉक्स थे जहां पर आज हरे निशान की क्लोजिंग है। आईटी सेक्टर मेजर अर्निंग्स तो कल के सत्र में बाजार बंद होने के बाद ही आएंगी, लेकिन एचसीएल टेक्नोलॉजी साढ़े चार परसेंट उछला आज, Nifty का टॉप गेनर। कोफोर्ज में तीन परसेंट के returns, Tech Mahindra, L and T, Infotech, TCS एक परसेंट से डेढ़ परसेंट की मजबूती। रियल्टी स्टॉक्स में चुनिंदा ही स्टॉक्स थे जो अपनी बढ़त को बरकरार रखे हुए थे, जिसमें फीनिक्स लिमिटेड शामिल था साढ़े चार परसेंट ऊपर, लोधा ब्रिगेड, शोभा में आज तेजी देखने को मिली। एक सेगमेंट निकला रेलवे स्टॉक्स, वहां पर भी बहुत काउंटर स्पेसिफिक एक्शन था। टीटागढ़ वैगन्स उछल गया पंद्रह परसेंट और बजट से पहले दाव लग गया अब टेक्स मैको रेल पे, यहाँ पर भी साढ़े बारह परसेंट की तेजी देखने को मिली और बहुत समय बाद एकदम से रेलवे स्टॉक्स रडार पर आए।
एक और बड़ी खबर आज के सत्र में थी वोडा आइडिया पर 20 परसेंट की गिरावट स्टॉक में देखने को मिली। जी हाँ, आज के सत्र में लग गया झटका क्योंकि एक दिन पहले जो बोर्ड ने अनाउंसमेंट की वो बाजार को पसंद नहीं आई। अनाउंसमेंट में क्या कहा गया आप ये समझिए। सबसे पहले तो बोर्ड ने स्पेक्ट्रम पर ब्याज और एजीआर बकाये को इक्विटी में बदलने की मंजूरी दे दी। स्पेक्ट्रम पर ब्याज की एनपीवी यानी कि नेट प्रेजेंट वैल्यू बोर्ड के हिसाब से है सोलह हज़ार करोड़ रुपए। सरकार को दस रुपये प्रति शेयर के भाव पे शेयर जारी किए जाएंगे, यानी कि दस रुपये प्रति शेयर के भाव पे, कल का भाव था चौदह रुपये। सरकार को अगर शेयर जारी हुए तो निवेशकों की चिंता यह है कि मौजूदा निवेशकों की हिस्सेदारी घटेगी, यानी कि इक्विटी डाइल्यूशन होगी। अब अगर डीओटी इसको अप्रूवल दे देता है तो सरकार का कंपनी में मेजॉरिटी स्टेक हो जाएगा, 35.8 परसेंट हिस्सेदारी सरकार की हो जाएगी। वोडाफोन ग्रुप का हिस्सा 28.5 परसेंट रह जाएगा, आदित्य बिरला ग्रुप का हिस्सा 17.8 परसेंट होगा। इक्विटी डाइल्यूशन की खबर थी और एकदम से लग गया झटका, 20 परसेंट की गिरावट आज के सत्र में वोडा आइडिया में। एक और खबर हिंदुजा ग्लोबल को लेकर, आपको याद होगा हाल फिलहाल में बहुत ज़्यादा पिटाई ऑलरेडी हो चुकी है, लेकिन आज खबर थी अच्छी और 6 परसेंट तेज ये स्टॉक होता हुआ नजर आया। हिंदुजा ग्लोबल की जो बोर्ड बैठक होने वाली है 14 जनवरी को, उसमें बायबैक पर विचार होगा और कंपनी अधिग्रहण करने पर भी विचार करेगी। हाल फिलहाल में वन रेशो वन का बोनस अलॉटमेंट की घोषणा कर चुकी है, डेढ़ सौ रुपये इंटरिम डिविडेंड की भी बात कर चुकी है। वो निवेशकों को पसंद नहीं आया था, अमाउंट था छोटा, लेकिन आज क्वेश्चन इस चीज़ का था कि अब बायबैक पर विचार करेंगी कंपनी 14 जनवरी को। मिड कैप गेनर्स में आज सूची बहुत लंबी है, लेकिन एक स्टॉक ताबड़तोड़ चल रहा है पिछले कुछ दिनों में बजट से पहले, वो है ग्रीव्स कॉटन। आज के सत्र में भी 14 परसेंट का उछाल था इसमें। प्रिज्म जॉनसन 11 परसेंट उछला, जेपी पावर कमाल करने लग गया ये स्टॉक, डबल डिजिट में है अब, लगभग साढ़े नौ परसेंट ऊपर आज के सत्र में रिटर्न था। सूर्य रोशनी साढ़े नौ परसेंट ऊपर, बासफ, वेरॉक, कैमलिन फाइन, वीआईपी इंडस्ट्री जैसे स्टॉक्स में साढ़े छः परसेंट से सात परसेंट का रिटर्न था। जीएमडीसी, जस्ट डायल, आवास फाइनेंशियल्स छः परसेंट से साढ़े छः परसेंट उछले। Affle India, AU bank, Adani enterprises यहाँ पर पाँच परसेंट से छः परसेंट के रिटर्न मिले। अदानी ग्रुप समूह के स्टॉक्स में आज अच्छी तेजी बनी है। एनएलसी इंडिया, लक्स केमिकल और टीटीएमएल जैसे स्टॉक्स पाँच परसेंट मजबूत होते हुए नजर। काम, काफ़ी ऐसे शेयर्स थे जहां पर बावन हफ्ते का उच्चतम स्तर देखने को मिला, जैसे कि Adani enterprises, Adani green, Affle India, Asahi India, Century Textile, Greaves Cotton, Prism Johnson, Thermax, इन तमाम स्टॉक्स में आज के सत्र में एक साल की ऊंचाई देखने को मिली है। लेकिन अब आगे क्या होगा, बिल्कुल दायरे में रहेगा बाजार। आज बाजार में वॉल्यूम्स की बहुत कमी ऐसा लग रहा था हो रही है और बाजार कहीं ना कहीं थक रहा था, सरेंडर नहीं किया, अट्ठारह हज़ार के लेवल के ऊपर की क्लोजिंग जरूर दिखा गया, लेकिन अब बड़े डेटा आने वाले हैं और कल बाजार बंद होने के बाद तो ताबड़तोड़ नतीजे हैं और इसके अलावा आईआईपी और सीपीआई के आंकड़े हैं। जी हाँ, कल जब बाजार बंद होगा तो इन्फोसिस, विप्रो, टीसीएस के आंकड़े जारी होंगे, रिजल्ट्स जारी होंगे। टीसीएस में तो बाय बैक, नतीजे, इंटरिम डिविडेंड की जो घोषणा होगी उसको ट्रैक किया जाएगा। और कल बाजार होने के बाद, बंद होने के बाद दिसंबर सीपीआई और नवंबर आईपी के आंकड़े जारी होने वाले हैं। उसके बाद यूएस में इन्फ्लेशन के आंकड़े जारी होने वाले हैं। तो डेटा हैवी दिन होने वाला है कल, उसका इंपैक्ट थर्सडे को देखने को मिलेगा। तो एक रेंज समझिए, सपोर्ट और रेजिस्टेंसेस नोट कर लीजिए। सपोर्ट के तौर पे 17,990, 17,955 ये सपोर्ट का काम कर सकता है Nifty पे, और रेजिस्टेंस के तौर पे 18,090, 18,125 ये एक बाधा का काम कर सकता है इंडियन मार्केट्स पे। अब रिजल्ट्स पे डिपेंड करेंगे और स्पेसिफिकली आईटी स्टॉक्स फोकस में रहने वाले हैं।